जय मैं दिनेश कुमार, आप देख रहे हैं सिंगरौली लाइव। इस वक्त हम मौजूद हैं श्री साई सैल मंगलम महाविद्यालय में और हमारे साथ जुड़ रहे हैं महाविद्यालय के निदेशक गोपाल जी श्रीवास्तव जी। स्वागत है सर आपका। आ, पूरा जिला जो हमारा सिंगरौली है और ये विस्थापन के विषय को लेकर के बहुत दिनों से समस्याओं से जूझ रहा है। आप ये भी कह सकते हैं कि ऐसे अनेकों सवालों से जूझ रहा है जिसके जवाब के लिए काफ़ी दिनों से इंतज़ार किए जा रहे हैं। और ये भी हम जानते हैं कि आज इस विषय को लेकर के लगभग दो पक्षों में विवाद भी होता आ रहा है, पर परिणाम सकारात्मक दिखते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। आज इसी विषय पर हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ गोपाल जी बैठे हुए हैं, कुछ प्रश्नों के साथ हम आपके साथ जुड़ रहे हैं सर।
जी नमस्कार। सबसे पहले तो
बिल्कुल स्वागत है आपका पुनः। कि पहले विस्थापन के स्थल को लेकर के आपत्तियां जताई जा रही थी, अब सर्वेक्षण को लेकर के समस्याएं आ रही हैं, कारण क्या हो सकता है?
आ, मैं अपने मंच के माध्यम से ये कहना चाहूँगा कि विरोध हमारा कहीं कुछ भी नहीं है। इस विस्थापन के मुद्दे पर जैसा कि आपका कहना है कि दोनों मंचों के भी बीच में कुछ विरोध है, तो ऐसा मैं नहीं मानता हूँ। देखिए, विचारधाराएं अलग अलग हो सकती हैं। सिंगरौली में पचास से साठ हज़ार लोग रहते हैं, पचास से साठ हज़ार लोगों का ये विस्थापन होने वाला है और विचारधाराएं कुछ हो सकती हैं अलग अलग। जहाँ तक कि पुनर्स्थापन स्थल की बात है तो कुछ लोगों का विचार जैसा है कि भाई भलूगढ़ जाना चाहते हैं, ठीक है, कुछ लोग भलूगढ़ नहीं जाना चाहते हैं क्योंकि भलूगढ़ जो एरिया है वो देवसर विधानसभा में आता है, ग्रामीण एरिया है। तो हम अपने इस सिंगरौली विधानसभा को छोड़ करके देवसर विधानसभा में क्यों जाएं, ग्रामीण क्षेत्र में क्यों जाएं? हम लोगों का शुरू से यही डिमांड रहा है कि अगर हम नगर निगम एरिया में है तो नगर निगम एरिया से नगर निगम एरिया में ही हमारा विस्थापन होना चाहिए। या तो बैढ़न अथवा बैढ़न के आसपास आप नौगढ़ तक भी दे दें तो चलेगा, और नहीं तो फिर सिंगरौली हमारा जो है तो सिंगरौली से समीप आपका खिरवा पड़ताली था जो कि वार्ड नंबर एक से सटा हुआ है।
जी।
तो कल को अगर सीमांकन होता है नगर निगम एरिया का पुनर् जो सीमांकन होना है तो उसमें हो सकता है कि भाई वो एरिया को हम लोग नगर निगम में कन्वर्ट कर सकते हैं कि नगर निगम एरिया में इसको समाहित किया जा सकता है। भाई यहाँ पे जो भी आपके वार्ड नंबर दो से लेके वार्ड नंबर दस तक का जितने भी वार्ड हैं वो वार्ड खत्म हो रहे हैं, तो इनका पुनः सृजन भी तो करना होगा, तभी तो नगर निगम सिंगरौली का एक अस्तित्व बचा रहेगा।
बिल्कुल।
तो नगर निगम के लिए भी एक न्यूनतम वार्ड की आवश्यकता तो है ही, तो ये वार्ड खत्म होंगे तो पुनः वार्ड सृजित भी किए जाएंगे। तो इसलिए हम लोग चाहते थे कि भाई यहाँ पास में ही अगर रहेगा तो हम लोगों का विस्थापन भी सुगम हो जाएगा, हम यहाँ रहकर ही अपने नए जो भी मकान बनेंगे तो उन हम उसको देख पाएंगे, यहाँ से सामान वगैरह जो भी आसानी से आदमी एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्टेशन कर पाएगा। ये सारी चीजें थी। और हमारा जो ताना बाना है, आज जो सिंगरौली बाजार है, सिंगरौली बाजार का जो कस्टमर बेस है वो कौन है? वो यही हमारे जो आसपास के जो ग्रामीण एरिया है, खिरवा, करेला, बिरकुनिया, बगैया, यही के तो लोग हैं, दुधबनिया, चितरंगी तक के लोग यहाँ सिंगरौली बाजार पे आश्रित हैं। तो वो हमारा जो आपसी ताना बाना है वो भी कहीं ना कहीं प्रभावित होगा। मैं अपने एक महाविद्यालय को ही मैं आपको उदाहरण के तौर पे लेता हूं, तो हमारे इस महाविद्यालय में तकरीबन सत्तर परसेंट छात्र इन्हीं ग्रामीण एरिया से आते हैं।
तो इन ग्रामीण क्षेत्र के जो बच्चे हैं वो तो मुझे वहाँ नहीं मिलेंगे। हम लोग का जो आपसी संबंध है, हमारे सिंगरौली शहर का आपसी संबंध टूटेगा, प्लस जो ग्रामीण क्षेत्र से जो हम लोगों का एक ताना बाना बना है वो भी प्रभावित होगा। और उससे निश्चित रूप में अगर हम लोग भलुगढ़ जाते हैं तो हमारा ही नहीं, इस क्षेत्र के सभी व्यवसायी जो हैं उनका भी जो व्यापार है कहीं ना कहीं प्रभावित होगा। हमारा ये कस्टमर बेस जो है बिल्कुल प्रभावित होगा। हम बैढ़न भी जाते हैं, बैढ़न हमारे लिए रहने के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन व्यापारियों के लिए वहां पर एक प्रतिद्वंदिता जो है वो चालू हो जाएगी, उनका कंपटीशन रहेगा, उनके जो कस्टमर बेस है वो निश्चित रूप में प्रभावित होंगे और भलुगढ़ में तो निश्चित रूप में ही प्रभावित होंगे, ये मेरा कहना है। और हम लोग भी ऐसा नहीं है कि हम लोग खिरवा करेला के लिए बिल्कुल एकदम उसके लिए लगे हुए हैं। हम नगर निगम एरिया में चाहते हैं और एक अच्छा व्यवस्थापन चाहते हैं और भलुगढ़ किसी भी कीमत पर नहीं जाना चाहते हैं। कलेक्टर कार्यालय में भी हम लोगों की एक बैठक हुई थी, उसमें हम लोगों ने स्पष्ट शब्दों में कलेक्टर साहब के सामने भी और दोनों मंच के लोग बैठे थे, उनके सामने भी ये बात हुई थी कि भलुगढ़ हम लोग सिर्फ एक ही कीमत पर जा सकते हैं कि नगर अपना जो एनसीएल है, एनसीएल अपना मुख्यालय वहां पर ले जाए और अपनी जो टाउनशिप है उसको भी लेकर के वहां चले। तो क्या है कि एनसीएल हम लोगों के लिए भले कुछ ना करे, लेकिन अपने टाउनशिप जो है अपने लोगों के लिए वो जरूर कुछ ना कुछ करेगा, उनका विकास करेगा, तो उसमें हम लोग का विकास समाहित रहेगा, तो डेवलपमेंट हो सकता है। लेकिन अगर उस पर एनसीएल तैयार है तो भलुगढ़ भी चल सकेंगे, चलेंगे हम लोग, उसमें हम लोग रिजिड नहीं है कि हम लोग भलुगढ़ नहीं जाएंगे, लेकिन भाई बेसिक जो नीड है वो हमारी पूरी होनी चाहिए। और अभी जहां पे आप लोगों ने सर्वेक्षण पर विरोध की बात कही, तो मैं स्पष्ट कहना चाहता हूं कि सर्वेक्षण को लेकर के हम लोगों का कोई विरोध नहीं है। हम लोग भी सर्वेक्षण के पक्ष में हैं और ये चाहते हैं कि सर्वेक्षण शीघ्र से शीघ्र हो, लेकिन न्यायोचित तो होना चाहिए ना कि भाई सर्वेक्षण तो आप हमारा करा लेंगे, ठीक है, सर्वेक्षण रिपोर्ट अगर आप लोग देखेंगे, मैं आपको उसकी एक प्रति भी उपलब्ध करा दूंगा, तो सर्वेक्षण रिपोर्ट में नीचे में स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि जो घर का मुखिया है वो लिखेगा कि हाँ मैं इस सर्वेक्षण से संतुष्ट हूँ, ठीक है। उस सर्वेक्षण रिपोर्ट में कहीं भी कोई राशि नहीं लिखी हुई है कि आपको कितना पैसा दिया जाएगा, क्या दिया जाएगा, क्या नहीं दिया जाएगा, क्या सुविधाएं दी जाएंगी, आपको कहाँ बसाया जाएगा, कोई भी चीजें स्पष्ट नहीं है। और आपने लिख दिया, आपको फिर जो भी आपकी राशि बनती है मुआवजे की राशि, वो आपको बोलेंगे कि हाँ भाई ये पैसा ले लीजिए, और अगर आप नहीं लेंगे तो उस पैसे को ट्रिब्यूनल में डाल देंगे और फिर आप लड़ते रहिए। आप इसका एक बहुत अच्छा उदाहरण देख सकते हैं, आज भी वार्ड नंबर 10 में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो जिनका घर जो है टापू बना के रखा गया है, वो उनके घर को चारों ओर जो है एनसीएल ने खोद दिया है और उनको आज तक मुआवजा नहीं मिल पाया है। 2010 से 2024 आ गया और 14 सालों से वो लोग लड़ रहे हैं मुआवजा के लिए, और वही हालत हम लोगों की ना हो, इसलिए हम लोग परेशान हैं और दुखी हैं। और हम लोग नहीं चाहते कि यहाँ पर जो भी सामान्य और निर्धन वर्ग के लोग हों वो इससे प्रभावित हों। तो इस ताकत में, इस लड़ाई में हम पूरे सिंगरौली वासियों का हमको साथ चाहिए। हम सभी लोग, हम सभी एक हो जाएंगे, एक रहेंगे तो इस लड़ाई को हम लोग अच्छे से लड़ सकते हैं और एक अच्छा मुआवजा सभी को मिले, हम ये सभी लोग चाहते हैं। तो इसमें कहीं विरोध वाली बात नहीं है।
इनको हम लोगों ने बोला भी है, जो टी I S S की संस्था आई है, उनको हम लोगों ने एक फॉर्मेट भी दिया हुआ है, जो कैलकुलेशन शीट दी हुई है, उस पर आप G M R and R का साइन करा के ले आए कि भाई इस रेट से आपको मुआवजा दिया जाएगा, इस तरह से मूल्यांकन किया जाएगा, और हम लोग मूल्यांकन के लिए उसके लिए तैयार हैं, सर्वे के लिए बिल्कुल तैयार हैं, कहीं कोई विरोध नहीं है।
बिल्कुल। तो ऐसी परिस्थितियों में जहाँ पर पहले तो विस्थापन के स्थल को लेकर समस्याएं आई, अब जहाँ पर सर्वेक्षण को लेकर के भी कहीं ना कहीं वो जो अपेक्षित मंशा है उस पर भी खरा उतरता हुआ ना देख करके तो कहीं ना कहीं ये व्यवधान आ रहे हैं। तो ऐसे में क्या आपके क्या अनुमान है कि विस्थापन कब तक हो पाएगा?
विस्थापन तो देखिए क्या है कि निसंदेह है कि भाई एनसीएल को यहाँ की जमीन को ऑक्यूपाई करना है, और हम लोग भी देश के विकास में कहीं भी अवरोध नहीं बनना चाहते।
हम्म,
हम लोग भी एकदम कंधे से कंधा लगा करके आगे बढ़ना चाहते हैं, आगे की ओर देखना चाहते हैं, और निश्चित रूप में कोयले की जरूरत है, लेकिन जो हमारी बेसिक जरूरतें हैं उनको तो वो पूरी होनी चाहिए। एनसीएल प्रबंधन एक प्राइवेट कंपनी की तरह से रिएक्ट कर रहा है, हम लोगों के साथ ऐसा ही व्यवहार कर रहा है। अगर वो चीजों को जैसे उन्होंने समाचार पत्रों में दे दिया कि भाई एक तारीख से आपका नपाई कार्य चालू हो जाएगा या कोई भी कार्य है वो समाचार पत्रों में दे रहे हैं, समाचार पत्रों में ही वो सिंपली दे दें कि भाई इस इस दर से आप सभी लोगों को मुआवजा दिया जाएगा, इस दर से अगर आप भूमि अगर नहीं लेते हैं, प्लॉट नहीं ले रहे हैं तो प्लॉट के बदले में आपको इतनी राशि दी जाएगी। तो ये सारी चीजें अगर अगर ओपन मंच में वो दे दें, स्पष्ट रूप से बोल दें, तो हम लोगों को फिर इतना परेशान होने की जरूरत नहीं है, हमारी लड़ाई खत्म हो जाएगी।
स्पष्ट रूप से वो
जो सिंगरौली शहर के लोगों के बीच में एक कंफ्यूजन क्रिएट है वो कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। और यही हम लोग चाहते हैं कि जो भी चीजें हों खुले मंच पे हो, कोई भी चीजें दबी में ना हो, छुपी ना रहे, और यही हम लोगों का विरोध का कारण है।
बिल्कुल।
और वो एनसीएल पूरा कर दे, विस्थापन की जो प्रक्रिया है शीघ्र से शीघ्र करा ले। सबसे पहले हम लोग तैयार हैं नापी के लिए, कोई दिक्कत नहीं है।
अब आप हमें ये बताएँ कि अभी तक आप लोगों के माध्यम से प्रबंधन से क्या कुछ बातें हुई और कलेक्ट्रेट में क्या बातें हुई, और अगर हुई तो लिखित तौर पर क्या आश्वासन कुछ अभी प्राप्त हुए हैं या नहीं हुए हैं?
कलेक्ट्रेट में जैसा कि आप लोगों को पूर्व में भी जानकारी होगी कि हम लोगों की एक बैठक हुई थी, कलेक्टर महोदय भी वहां थे, सीएमडी महोदय भी थे और एनसीएल प्रबंधन के अन्य अधिकारी भी थे, दोनों मंच के लोग भी थे वहां पर। और वहां पर जो रुख था वो बहुत ही निराशाजनक रुख था। कलेक्टर साहब ने भी सभी के समक्ष ये बोला कि भाई आप सभी लोगों को भलूगढ़ में हम प्लाट दे रहे हैं, हमारी ये व्यवस्था है, और जो लोग प्लॉट नहीं लेना चाहते तो एक लाख सैंतीस हजार रुपए ले लें, जिसपे कि हमारे मंच के द्वारा कड़ा विरोध भी किया गया। कलेक्टर साहब भी काफी नाराज हुए। हम लोगों ने बस यही बोला कि सर एक लाख सैंतीस हजार तो एक सामान्य मजदूर की साल भर की मजदूरी नहीं होती, आप एक लाख सैंतीस हजार रुपए तो एक मजाक हो गया हम लोगों को देना।
तो इसलिए बात वहाँ नहीं बनी। वहाँ पर भी हम लोगों ने यही बात बोला था कलेक्टर महोदय के सामने कि भाई भलूगढ़ में विस्थापन हम लोग तभी चाहेंगे जब एनसीएल अपना मुख्यालय ले जाए और एनसीएल अपनी टाउनशिप ले जाए। अन्य किसी शर्त पे हम लोग वहाँ जाने के लिए तैयार नहीं है। हम लोगों को बैडन आप ले जाइए या अभी सिंगरौली में आप वार्ड क्रमांक एक के आसपास हम लोगों को पुनर्स्थापित करिए। और तो
लिखित तौर पर कुछ आश्वासन प्राप्त हुए थे।
लिखित तौर पे हमें हमारी चौबीस सूत्रीय जो हम लोगों ने एक डिमांड लेटर भेजा हुआ था एनसीएल प्रबंधन को दिया था, उस पर एनसीएल का जवाब प्राप्त हुआ है और बहुत ही गोलमोल जवाब प्राप्त हुआ है। एनसीएल के जो अधिकारी हैं वो स्वयं जो हमारा यहाँ पर विस्थापन होना है आरएफसीटी लार एक्ट के तहत होना है, दो, लार एक्ट 2013 के अनुसार, और इन लोगों ने उसका अध्ययन ही नहीं किया है। हम लोगों ने 21 सूत्रीय मांग इन्हें भेजा था, उस मांग के बगल में हम लोगों ने पूरा रेफरेंस दिया है कि इस धारा के आप इस कंडिका में इस चीज का अवलोकन करें, पढ़ें, उसके बाद विचार दें। लेकिन उन लोगों ने बिल्कुल भी अध्ययन नहीं किया, जानकारी का पूर्ण रूप से अभाव है। आप इसी सिंगरौली जिले में रेलवे जमीन ऑक्यूपाई कर रही है, आपका नेशनल हाईवे बन रहा है, उसके लिए कलेक्टर महोदय के द्वारा ही जमीन ऑक्यूपाई की जा रही है। कलेक्टर महोदय भी लार एक्ट के हिसाब से ही पैसा दे रहे हैं और एनसीएल भी लार एक्ट के हिसाब से ही हम लोग को विस्थापन का पैसा देगा। एक ही नियम है, लेकिन दोनों के अलग अलग सीएमडी महोदय अलग व्याख्या करते हैं और कलेक्टर महोदय की अलग व्याख्या है। हम लोग चाहते हैं कि भाई जो स्थानीय प्रशासन है, जो रेलवे अथवा कलेक्टर महोदय जिस हिसाब से पैसा दे रहे हैं उसी हिसाब से एनसीएल भी हम लोग का विस्थापन करे। लेकिन एनसीएल उन लार एक्ट के नियमों को नहीं मान रहा है, वो अपना एक अलग जो मैंने बताया प्राइवेट कंपनी की तरह रिएक्ट कर रहा है और कई नियमों को वो दरकिनार कर रहा है, उनको अपेक्षित कर रहा है, उपेक्षित कर रहा है। तो ये उचित नहीं है। हम लोग चाहते हैं कि जो कलेक्टर महोदय जिस हिसाब से दे रहे हैं उसी हिसाब से ये भी दे दें।
तो ऐसे ऐसे में क्या समझा जाए कि एनसीएल प्रबंधन कलेक्ट्रेट विभाग को नियंत्रित कर रहा है या कलेक्ट्रेट विभाग एनसीएल प्रबंधन को नियंत्रित कर रहा है?
देखिए, इसमें चूंकि जमीनों का जो एक्विजिशन है वो एनसीएल को करना है, देना एनसीएल को ही पैसा है, लेकिन उसका सुपरविजन तो कलेक्टर साहब के ही अंतर्गत है। तो इसमें निश्चित रूप में स्थानीय प्रशासन को भी इसमें दखल अंदाजी करनी चाहिए। और जो लार एक्ट कहता है, हम एक्ट के अलावा कोई भी उनसे डिमांड नहीं कर रहे हैं कि हमें आप कुछ भी दीजिए, हम एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं मांग रहे। लेकिन जो नियम कह रहा है भाई, लार एक्ट 2013 में विस्थापितों के पूरे लाभ का, वो कहीं वंचित ना रहे, उन्हें कोई किसी भी तरह का नुकसान ना हो, इसका ध्यान रखा गया है। लेकिन उन नियमों को ही ये पालन नहीं करना चाह रहे हैं, उन नियमों को ही अनदेखा कर रहे हैं। हम लोगों ने जो 24 सूत्रीय मांग पत्र दिया उसमें हम लोगों ने रेफरेंस दिया कि आप यहाँ यहाँ पे इनका अध्ययन करें, लेकिन उनका जवाब बिल्कुल गोलमोल जवाब है और बहुत ही निराशाजनक जवाब है। इससे बिल्कुल ऐसा लगता है कि ये विस्थापन प्रक्रिया इतनी आसान नहीं रहेगी।
बिल्कुल। तो एनसीएल की ओर से क्या कुछ दर निर्धारित किए गए हैं लिखित तौर पे, या कुछ बताया गया कि मूल्यांकन कैसे किया जाएगा, कैसे लाभान्वित किया जाएगा यहाँ के जन, जो जनता है?
तो एनसीएल ने अभी तक हम लोगों को तो लिखित रूप में कोई भी जानकारी नहीं दी, लेकिन यहाँ की एक अभी सिंगरौली में ही चूंकि दो मंच बन गए हैं, जो कि पहले एक ही मंच थे, हम्म। लेकिन अभी जो सिंगरौली विस्थापन मंच है उनके कुछ लोग हैं और सिंगरौली के जो रहवासी हैं, इनके बीच में एक बात जरूर आ रही है कि अट्ठासी सौ रुपए स्क्वायर मीटर की दर से जमीन का पैसा दिया जाएगा, भूखंड का पैसा दिया जाएगा। तो अट्ठासी सौ रुपए स्क्वायर मीटर का मतलब हो गया साढ़े तीन लाख रुपए डिसमिल का रेट। साढ़े तीन लाख रुपए डिसमिल का। मैं 2009 में मैंने जमीन खरीदी थी और 2009 में मैंने तीन लाख रुपए डिसमिल के हिसाब से जमीन खरीदी है। तो आज पंद्रह साल के बाद भी हमारी तीन लाख से साढ़े तीन लाख यानी पचास हजार रुपए बढ़ेगी कीमत। और यहीं पे आप बैडन ले लीजिए, बैडन में जो है आज की कीमत क्या है, अगर साढ़े तीन में लिए होते तो आज वहां पे आठ लाख नौ लाख रुपए रेट रहता। तो जो दर बैढ़न में जो जिस हिसाब से बढ़ रहा है उस हिसाब से तो यहाँ पे हमारा नहीं बढ़ रहा है रेट ना। तो हम साढ़े तीन लाख रुपए के रेट से तो नहीं लेना चाहेंगे। आपके अधिकारी, एनसीएल के अधिकारी कहते हैं कि वार्ड क्रमांक दस जो कि यहाँ के सभी वार्डों में सबसे ज्यादा कीमत थी, उसका रेट हम आप लोगों को देंगे। हम लोग का ये कहना है कि वार्ड नंबर दस तो अस्तित्व में है ही नहीं आज की डेट में। तो जो है नहीं, जिसका रेट का मूल्यांकन आपने आज से दस साल पहले किया था, वो रेट आज की डेट में आप कैसे ले सकते हैं? आज की डेट में आप हमारी जमीन को ऑक्यूपाई कर रहे हैं, हमारी जमीन आप आज ले रहे हैं, तो आज की डेट में सिंगरौली जिले का जो नगर निगम है, नगर निगम वार्ड में जो भी भूमि है, जो अधिकतम तीन रजिस्ट्री है, आप अधिकतम तीन रजिस्ट्री का आप एवरेज लीजिए और उस हिसाब से हमारा मूल्यांकन करिए। हम लोगों की डिमांड ये है। तो ये वार्ड नंबर दस का जो इन्होंने लिया है कि भाई वार्ड नंबर दस के हिसाब से देंगे, उस पर हम लोग राजी नहीं है। और अधिकतम जो भी, जो वार्ड के अधिकतम तीन जो रजिस्ट्री है उसका एवरेज पे हम लोग चाहेंगे कि उसी तरह मूल्यांकन हो।
बिल्कुल। आ, कुछ ऐसे प्रश्न हैं जो हर एक व्यक्ति जानना चाहते हैं, हमारे लोगों से मुलाकात होती है, लोग जानना चाहते हैं। आ, पहला प्रश्न तो ये है कि मुखिया एवं घर के जो अन्य सदस्य हैं उनको कैसे कैसे लाभ पहुंचाया जाएगा?
इस पे भी चीजें थोड़ी सी अभी अस्पष्ट हैं, लोगों के बीच में बहुत सारी शंकाएं भी हैं। एनसीएल जो है, जो बात कह रहे हैं कि भाई घर के मुखिया को पंद्रह लाख रुपए दिया जाएगा विस्थापन से जो प्रभावित हो रहा है चूंकि व्यक्ति, तो उसके लिए पंद्रह लाख रुपए मुखिया को दिया जाएगा और उसके जो आश्रित हैं अट्ठारह साल से ज्यादा उम्र के जो बच्चे हैं उन लोगों को भी पंद्रह पंद्रह लाख रुपए दिया जाएगा। लेकिन एनसीएल जो है यहाँ पर इस चीज को नहीं बता रहा है कि अगर जो मुखिया है, मुखिया का अगर कोई बच्चा जो है बाहर पढ़ रहा है या बाहर नौकरी कर रहा है तो वो भी विस्थापित प्रभावित है, विस्थापन से वो भी प्रभावित होगा। लेकिन अगर वो पिछले तीन सालों से यहाँ पर नहीं रह रहा है तो उस केस में उसको वो विस्थापित प्रभावित नहीं मानते हैं, उसको वो जो अतिरिक्त पंद्रह लाख रुपए का लाभ है उस बच्चे को नहीं दिया जाएगा। अगर मुखिया है, उनके दो बच्चे हैं, एक बच्चा सिंगरौली में ही रह रहा है, एक बच्चा जो है भोपाल में पढ़ाई कर रहा है पिछले पांच सालों से, तो वो पिछले पांच साल से तो भोपाल में रह रहा है, लेकिन है तो आश्रित ना, उसकी फीस तो उसके पिताजी दे रहे हैं यहाँ पे, तो लेकिन ऐसे लोगों को एनसीएल जो है, अगर जो तीन साल से ज़्यादा यहाँ पे नहीं दिखा पाएँगे, उनको वो विस्थापित प्रभावित नहीं मान रहा है, उनको वो अतिरिक्त पंद्रह लाख रुपए का जो लाभ मिलना है, वो सुविधा नहीं दी जा रही है एनसीएल के द्वारा। तो ये जो है, इसका भी हम लोगों का विरोध है कि जो लोग यहाँ पे इंटाइटल्ड हैं, जिनकी यहाँ पे रजिस्टर्ड ज़मीन है, जो ज़मीन के मालिक हैं, मुखिया है और मुखिया के जो बच्चे हैं, सभी बच्चों को लाभ मिलना चाहिए।
बिल्कुल।
जो वयस्क बच्चे हैं, जो नियमानुसार और लार एक्ट में ऐसा है, ये एनसीएल प्रबंधन अपने से ये अतिरिक्त नियम लगा, लगाया हुआ है और हम लोगों की चीज़ों को छोटे छोटे लाभों को भी वो काटना चाहता है, जिससे कि उनकी कॉस्टिंग कमाई अलग बात है, वो कंपनी के हित में सोच रहे हैं अलग बात है। लेकिन गवर्नमेंट ने, केंद्र सरकार ने जो नियम बनाया है, वो विस्थापितों के लाभ, अधिकतम लाभ के लिए बनाया है। कंपनी वाले अलग यहाँ सोच रहे हैं, उनका जो भी विचार है, लेकिन हम लोग यहाँ पे इसके विरोध में है कि भाई चीज़ें स्पष्ट होनी चाहिए, जो यहाँ पर इंटाइटल्ड लोग हैं, उनके बच्चों को लाभ मिलना चाहिए और जिनकी जमीनें नहीं है, वो अपना प्रूफ करें, वो अपने डॉक्यूमेंट प्रस्तुत करें।
बिल्कुल। अब जैसे कि एक सवाल ये भी बनता है कि यहाँ पर कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने लगभग अपना अपनी पूरी उम्र यहाँ गुजार दी, पर उनके पास खुद की कोई संपत्ति नहीं है।
हम्म।
क्या उनके साथ भी कुछ ऐसा व्यवस्था ऐसी कुछ की जा रही है? क्या उन्हें लाभ मिल पाएगा, नहीं मिल पाएगा?
जैसा मैंने कहा कि ऐसे लोगों को यही प्रूव करना है, उनको अपने डॉक्यूमेंट्स देने होंगे कि वो गत तीन वर्षों से यहाँ पे रह रहे हैं। आपका जब सेक्शन नाइन लगा है, नौ फरवरी 2024 के पूर्व के जो तीन वर्ष हैं, उसमें वो सिंगरौली में रह रहे हैं, उन्हें ऐसा प्रूव करना पड़ेगा। और वो अपने डॉक्यूमेंट्स देते हैं तो उनको भी सुविधा का लाभ मिलेगा। उनको भी ज़मीन का मुआवजा वो तो नहीं मिलेगा, लेकिन जो पंद्रह लाख की राशि है और अतिरिक्त जो चीज़ें हैं, लेकिन एनसीएल ने कुछ चीज़ें अभी क्लियर नहीं किया। हम लोग को अंधेरे में रखा है और नापी की प्रक्रिया भी चालू करना चाहते हैं। ये विरोधाभास है।
तो ऐसे में क्या कुछ करने की योजनाएँ तैयार की गई हैं आपकी ओर से, आपके मंच की ओर से? क्योंकि अगर इस तरीके से पारदर्शिता अगर नहीं आ रही है तो ऐसे में सर्वेक्षण का कार्य क्या शुरू हो पाएगा? और अगर एनसीएल ये बातें सामने नहीं रखता है तो क्या कुछ योजनाएँ आप लोगों की ओर से है और सिंगरौली की ओर से क्या कुछ होना चाहिए?
अब देखिए, अभी क्या है कि सिंगरौली शहर में कई तरह के लोग रहते हैं, जैसा मैंने बताया। मैं स्वयं उन्नीस सौ इक्यासी से यहाँ पे रह रहा हूँ, गत तिरालीस वर्षों से सिंगरौली में रह रहा हूँ। हम लोगों की भावनाएँ यहाँ जुड़ी हुई हैं, लेकिन इसी शहर में बहुत सारे लोग हैं और व्यवसाय भी आप सिंगरौली का व्यवसाय देख ही रहे हैं कि अभी उस स्तर पे नहीं चल रहा है, लोग काफ़ी परेशान हैं, जमीनों के रेट नहीं बढ़ रहे हैं, मार्केट बहुत डाउन चल रहा है इस समय और रोजी रोटी के लिए लोग परेशान हैं। बगल में ही आपकी ब्लास्टिंग हो रही है, सिंगरौली के मकान सभी हिल रहे हैं। अभी आप एक डेढ़ बजे आएँगे तो ये काफी हिलता है यहाँ पे, ठीक है। तो डर सभी के मन में व्याप्त है, सभी यहाँ से यहाँ से जाना चाहते हैं सिंगरौली से, लेकिन अगर हम लोगों को उचित मुआवजा राशि नहीं मिलती है, हम लोगों को कुछ भी अंधेरे में रखा जाता है, औने पौने दाम में हमारी संपत्तियों का मूल्यांकन करके हम लोग को हटाया जाएगा, तो उस केस में स्थिति गंभीर बनेगी। और हम लोगों को जो एनसीएल का जो रवैया है, ये निश्चित रूप में एक उग्र आंदोलन की ओर प्रेरित करने वाला है। तो और यहाँ पर बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं, बहुत कई लोगों के ऊपर कर्ज भी हैं, कई लोगों ने कर्ज लेकर के मकान बनवाए हुए हैं, तो वो प्रेशर में है। वो लोग भी चाहते हैं कि बहुत शीघ्र से जल्द जल्दी से जल्दी आपका नापी हो जाए, यहाँ पर मुआवजा का अमाउंट मिल जाए, जो भी मिल जाए मिल जाए।
लेकिन जिन लोगों ने अपनी पूरी ज़िंदगी यहाँ पे खपा दी, उनको उस मुआवजे की राशि तो उन्हें भी चाहिए, लेकिन वो औने पौने दाम में यहाँ से नहीं जाना चाहेंगे ना। उनको एक उचित राशि, न्यायोचित राशि उनको मिलनी चाहिए, नियम के हिसाब से मिलनी चाहिए। हम लोग नियम के से हटके नहीं मांगना चाह रहे हैं, लेकिन नियम के हिसाब से तो मिलना चाहिए। जीविकोपार्जन के लिए हम लोगों ने एनसीएल से डिमांड किया था कि भाई यहाँ से हटने के बाद आप इक्कीस हजार रुपए पर मंथ के हिसाब से आप राशि दीजिए। शुरुआत के दो साल तीन साल में यहाँ से आदमी हटेगा, तुरंत अपनी जीविका नहीं चला पाएगा। हर जगह मिलता भी है आपको, बगल में छत्तीसगढ़ में एसईसीएल है, वहां पर प्रबंध है, इक्कीस हजार रुपए वहां पे मिल रहा है। एनसीएल ने भी सात हजार रुपए देने की बात कही थी, आज वो लोग डिनाई कर रहे हैं उससे कि ये लार एक्ट में कहीं है ही नहीं। ये बहुत ही निराशाजनक है। तो ये सारी चीजें हैं। अब क्या बताइए,
आखिरी प्रश्न पर आते हैं और ये जो दो पक्ष जिसे हम कह रहे हैं कि दो पक्ष आज विभाजित हो गए हैं, विचारधाराएं अलग अलग हैं, इनका एक होना संभवतः क्या लगता है कि ये एक होकर के एक विचारधारा के साथ जुड़ पाएंगे या फिर दो दिशाओं में इनकी यात्रा चलती रहेगी?
मेरा तो ये कहना है कि ये दोनों मंच अलग अलग नहीं है, ये दोनों मंच एक ही मंच है। और जो दोनों मंच के जो सदस्य हैं, अगर हजार हजार मेंबर मैं कह लूँ कि भाई दोनों ग्रुप में है तो उसमें तकरीबन 800 लोग कॉमन होंगे, 100-200 लोग कम ज्यादा हो सकते हैं। और दोनों मंचों का उद्देश्य तो बिल्कुल पाक साफ है कि ज्यादा से ज्यादा यहाँ के लोगों को लाभ मिल सके, यहाँ के विस्थापितों को लाभ मिल सके। कुछ चीजें हैं जैसे कि पुनर्स्थापन स्थल को लेकर के विवाद जरूर हुआ था, स्थिति आई थी, लेकिन उस पर भी हम लोगों ने एनसीएल को बोला कि भाई आप ऑप्शन दीजिए, जो लोग भलुगढ़ जाना चाहते हैं उनको भलुगढ़ में बसाया जाए, जो लोग खिरवा पड़ताली में रहना चाहते हैं भाई इसी वार्ड में आसपास ही रहना चाहते हैं उनको यहाँ का ऑप्शन दिया जाए, जो लोग प्लॉट नहीं लेना चाहते उनको एक हैंडसम अमाउंट दिया जाए। तो 25 लाख रुपए की हम लोगों ने डिमांड की थी कि भाई जो लोग नहीं लेना चाहते हैं, हमें भूखंड नहीं चाहिए, बहुत सारे लोग यहाँ से बाहर के हैं, भाई पैसा लेकर के वो बाहर जाना चाहते हैं, तो उनको वो भी ऑप्शन देना चाहिए। ये तीनों ऑप्शन रखे एबीसी, और उसका एक सर्वे करा ले, अभी टीआईएसएस संस्था आई हुई है आपकी, उनको भी ये ऑप्शन में दे और उसके हिसाब से अपना ये बाद में प्लानिंग कर सकते हैं कि भाई मूल्यांक जो पैसा लेना चाहते हैं उनको आराम से दे दे, उसमें उनको डेवलपमेंट नहीं करना पड़ेगा, उसकी कॉस्टिंग उनकी बढ़ेगी, और जो पुनर्स्थापन होगा वो भी उनको छोटा छोटा करना पड़ेगा, सॉर्ट करना पड़ेगा, और दोनों स्थल पे किया जा सकता है आराम से। और दोनों के लिए भाई दो, यहाँ के लोगों के लिए भी सुविधाजनक होगा, उसमें किसी को वो नहीं होना चाहिए, यहाँ पर एकमत रहना चाहिए। और हम लोग चाहते भी हैं कि दोनों मंच, मेरे मैं व्यक्तिगत रूप से चाहता हूं कि दोनों मंच बिल्कुल एक साथ मिलकर के एक सुर में बात करें, ये हम लोग शुरू से चाहते थे, लेकिन हो गया बीच में जो भी चीजें आई गई, जो भी मिसकम्युनिकेशन हुआ या जो भी आपसी सामंजस्य नहीं बन पाया, तो दो मंच बनने से भी मुझे नहीं लगता कि बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ेगा।
तो ये जो बात सुर में, एक सुर में आकर के बात करने वाली बात आपने कही, तो ये सुर कब मैच करेंगे?
हम्म।
मतलब ये सुर ऐसा ना हो कि फिर वो सुर जब तक मैच करे तब तक संगीत ही ना बचे ऐसी कोई बात ना हो।
देखिए, हृदय से तो हम लोग एक हैं और जहाँ मैं व्यक्तिगत अपनी बात कर रहा हूँ तो उस मंच में भी जो वरिष्ठ हैं वो हमारे लिए सभी आदरणीय हैं और व्यक्तिगत रूप में मैं सभी का आदर करता हूँ और ऐसा कुछ भी मन में नहीं है। लेकिन सभी के विचार किन्हीं किन्हीं बिंदु पे अलग अलग हो सकते हैं। किसी भी एक बिंदु पे मैं अलग, मेरे विचार अलग हो सकते हैं, आपके विचार अलग हो सकते हैं। तो बस विचारों की लड़ाई है और बाकी हृदय से हम लोग एक हैं। हम लोग अभी भी एक दूसरे के यहाँ सभी लोग जो एक आपसी भाईचारा है वो बिल्कुल बना है। जो सिंगरौली की खासियत है वो बिल्कुल है। लेकिन ठीक है भाई, हर आदमी अपने भविष्य के बारे में सोचता है। मुझे ऐसा लगता है कि मेरा भविष्य यहाँ पर बेहतर है तो मैं इसके बारे में सोचता हूँ, क्योंकि भाई मेरा महाविद्यालय है, हमारे लिए तो हमारा कस्टमर बेस यहीं के लोग हैं। खिरवा, पड़ताली और करेला, बिरकुनिया, बगैया, चितरंगी यहीं के लोग हैं। हमारे हमारे लिए इनसे ताना बना है और मैं इनके साथ जुड़ा रहना चाहता हूँ, तो मैं इधर जाना चाहता हूँ। जो लोग अपना भविष्य भलुअड़ की ओर देखना चाहते हैं तो वो उधर जा सकते हैं। तो इसमें इसमें लड़ाई नहीं होनी चाहिए भाई। आपसी सामंजस्य बना करके इसको एनसीएल को बोला जाए कि भाई आप दोनों जगह पे अपना अपना देख लीजिए व्यवस्था, और एनसीएल इसको कर सकता है। इस पे अगर हम दोनों जन भाई दोनों मंच बैठ करके बात कर लें, करना भी चाहिए इस पे, तो रास्ता निकाला जा सकता है। इसमें ऐसी कोई दो राय नहीं है। हम लोग चाहते भी हैं कि दोनों मंच एक हो जाए। हम आज भी वहां पे भी जो वरिष्ठ हैं वो हमारे वरिष्ठ हमारे वरिष्ठ हैं, हमारे आदरणीय हैं और हम उनकी आज भी वैसे ही सम्मान रखते हैं। उनका सम्मान कहीं भी नीचे नहीं हुआ है, सम्मान आदर बिल्कुल वही है। बस विचारों का थोड़ा सा उस पर है कि भाई हमारे विचार नहीं मिल रहे हैं इस समय।
<laughs> मैं पुनः यही कहना चाहूँगा कि वो तिथि जल्दी आए जब ये जो दो विचारधारा हैं वो एक ही हो जाए।
कुछ बिंदुओं पर।
हमारे साथ चर्चा में जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
विस्थापन को लेकर के अनेकों सवाल और अनेकों जिज्ञासाएं बनी हुई हैं। हम समय समय पर आपसे रूबरू होते रहेंगे। जयंत वर्मन के साथ मैं दिनेश कुमार, Singrauli Live Channel.